दोस्तों, सोना एक ऐसी धातू है जिसके आभूशन हर कोई धारन करना चाहता है खासकर हर महीलातू धारन करना ही चाहती है लेकिन दोस्तों, हर किसी के लिए सोना शुब हो ऐसा नहीं कहा जा सकता जोतिर शास्तर की माने तो सोना राशी चक्र की कुछ राशियों के लिए ही शुब होता है और कुछ विशेश परिस्वितियों में हर राशी के लिए ये लाबदायक हो सकता है आईए ऐसे मैं जानते हैं कि सोना किन राशियों के लिए लाबदायक माना जाता है मेश राशी जोतिश शास्तर के नुसार मेश राशी की जातकों के लिए सोना एक शुब धातु मानी जाती है इस धातों को पहनने से मेश राशी की लोगों में साहस पराकरम की विर्दी होती है और हर छेत्र में अच्छा परदर्शन इस राशी की लोग कर सकते हैं साथी भाग्य भी साथ देता है जिससे आपके सभी काम आसानी से पूरे हो जाते हैं पारिवारिक जीवन की बात करें तो जीवन साथी के साथ रिष्टा मजबूत होता है और माता पितागा भी आपको स्नेह प्राप्त होता है मित्र और प्रियजन आपका हमेशा साथ देते हैं सोनी की अंगोठी पहने से आपको पुराने करजों से भी छुटकारा मिल सकता है यानि मेश राशी के जातकों के लिए सोना बहुत ही अच्छी धातू मानी जाती है सिंग राशी के व्यक्ति का सोना पहनने से उर्जा वाउच सहब बढ़ता है और सभी कार्या आसानी से पूरे हो जाते हैं नौकरी और कारोबार में भी इस राशी की जातकों को सोना धारन करने के बाद उन्नती मिल सकती है पारिवारिक जीवन में भी इस राशी की जातकों को सोना धारन कर कर सकते हैं तो कम से कम आप चेन या कड़ा पहन सकते हैं आपकी राशी के लिए गुरु साथवें और पांचवें घर के स्वामी होते हैं जिसकी वजए से गुरु सोने का आभुषण पहनने से शुफल देते हैं इस आभुषण को पहनने से जीवन की आपकी ज्यादतर समस्य धनुराशी आए दोस्तों आप जानते हैं कि किन राशियों को सोना धातु धारण करने से बचना चाहिए इन राशियों में हैं विर्षब, मिथुन, विर्षिक, कुम्ब इसके अलावा तुला और मकर राशी वाले सोना पहन सकते हैं लेकिन बहुत कम मातरा में मेन राशी के लोग भी सोना धारण कर सकते हैं लेकिन जोतिश की सलाह के बाद इसके लाबा दोस्तों, आपकी राशी कुछ भी हो लेकिन गुरू और सूरे की दशा के दौरान सोना पहनने को आपको कहा जा सकता है हलांकि इसके लिए भी आपको जोतिश से सलहा अवश्य कर लिनी चाहिए तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे द्वारा देगी ये जानकरी पसंद आई होगी ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहें नमस्कार